हेलो बच्चों, कैसे हो? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे व्याकरण में अगला चैप्टर, अगला पाठ संज्ञा। सबसे पहले देखिए बच्चों, संज्ञा किसे कहते हैं? संज्ञा, जैसे आप पिछली कक्षा में पढ़ते हुए भी आए होंगे कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति अथवा भाव का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। जैसे प्राणियों के नाम नेहा है, आयुष है, अर्थात किसी का भी नाम, ठीक है, किसी भी प्राणी का नाम, किसी भी स्थान का नाम, जैसे दिल्ली, बनारस, अमेरिका, चीन, ये सब किसमें आते हैं? संज्ञा में। वस्तुओं के नाम जैसे टीवी, कुर्सी, पुस्तक, मोबाइल आदि। भावों के नाम जैसे सुंदरता है, बुढ़ापा है, मिठास है, बदबू है, बुढ़ापा है, तो ये सब क्या है कि किसी भी प्राणी के स्थान, वस्तु, भाव, ये सब क्योंकि यह हमें किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति, भाव का बोध कराते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? संज्ञा कहा जाता है। फिर देखिए संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। परंतु हिंदी में तो संज्ञा के तीन ही भेद होते हैं, परंतु अंग्रेजी व्याकरण के प्रभाव के कारण कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं। पहला है समुदायवाचक या जिसे हम समूहवाचक भी कह सकते हैं, और अगला है द्रव्यवाचक। सबसे पहले देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा। कि व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं कि जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, विशेष स्थान, विशेष वस्तु के नाम का बोध होता है तो वह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाता है। अर्थात कोई भी ऐसा व्यक्ति, स्थान, वस्तु जो विशेष महत्व रखता है और जो एक ही है, वह क्या कह, वो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। जैसे देखिए भगत सिंह, महात्मा गांधी, सचिन तेंदुलकर, मदर टेरेसा, दिल्ली, गोवा, मुंबई, जयपुर, तो यह क्या है? किसी विशेष व्यक्ति का, विशेष स्थान का, विशेष इमारत का इनका बोध करा रहे हैं, तो इसलिए यह क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। जैसे देखिए राम स्कूल जाता है तो राम विशेष व्यक्ति हो गया है। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, तो जवाहरलाल नेहरू क्या हो गए हैं? विशेष व्यक्ति हो गए हैं। शिमला एक पर्यटन स्थल है, तो शिमला क्या हो गया है? एक पर्यटन स्थल, तो शिमला एक विशेष स्थान का नाम हो गया है। तो इसलिए यह क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है।
दूसरा है जातिवाचक संज्ञा, कि जिस किसी शब्द से किसी संपूर्ण जाति का बोध हो तो वह क्या कहलाता है? जातिवाचक संज्ञा। कि ऐसा कोई शब्द जो किसी की पूरी जाति का, अर्थात उसकी संपूर्ण श्रेणी का या उसके पूरे वर्ग को संबोधित करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे देखिए, कार, मोबाइल, टीवी, पुस्तक, पहाड़, तालाब, गाँव, पुरुष, स्त्री तो इस प्रकार से यह जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि यह उसकी संपूर्ण जाति का बोध करवाते हैं। जैसे देखिए, गाय एक बहुत ही उपयोगी पशु है तो इसमें गाय क्या हो गई है और पशु क्या हो गया है, जातिवाचक संज्ञा हो गई है। पहाड़ हमें हर स्थिति में अपनी जगह पर स्थिर व अटल रहने की प्रेरणा देते हैं। तो पहाड़ क्यों? क्योंकि ये एक शब्द है, लेकिन यह हमें अपनी संपूर्ण जाति का बोध करवा रहे हैं, इसलिए यह क्या है, जातिवाचक संज्ञा है। फिर तीसरा देखिए, भाववाचक संज्ञा। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के गुण, कर्म, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध कराते हैं, वह भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। अर्थात इनका जो संबंध होता है हमारे भावों से होता है। ये केवल अनुभव किए जाने वाले शब्द होते हैं, इसका हम वर्णन नहीं कर सकते हैं, इसको हम केवल अनुभव करके केवल उसका बता सकते हैं, ठीक है। तो ये दिखाई नहीं देते हैं। जैसे देखिए, खुशी, क्रोध, दुख, तो ये क्या है, केवल अनुभव किए जाने वाले भाव होते हैं। दशा में देखिए, भूख है, प्यास है, गरीबी है। अवस्था, बुढ़ापा, जवानी, बचपन। गुण, मिठास, सुंदरता, कोमलता, कठोरता, तो ये ऐसे भाव हैं जो केवल अनुभव किए जा सकते हैं। तो इसमें जो हमारी भावनाएँ होती हैं वही प्रधान होती है और वही हमारे चेहरे से, ठीक है, और या हमारे हाव भाव से वो भावनाएँ प्रकट होती हैं। जैसे देखिए सीता, इसके उदाहरण देख लीजिए। सीता राम के वियोग में सीता अत्यंत दुखी थी, तो दुख क्या हो गया है, एक भाव हो गया है। ताजमहल की सुंदरता का वर्णन करना बहुत ही कठिन है, तो सुंदरता, ठीक है। आम के पक जाने पर वह मिठास से भर जाता है, तो मिठास क्या है, एक भाव है।
तो इस प्रकार से ये जो भाववाचक जो संज्ञा होती है, वो भावनाओं के और गुण के बारे में हमें बताती है। फिर देखिए, जैसा अभी मैंने आपको बताया कि हिंदी में तो संज्ञा के तीन ही भेद होते हैं, पर कुछ जो हमारे विद्वान हैं, वह इसके दो भेद और मानते हैं, जो कि वास्तव में जातिवाचक संज्ञा के ही भेद होते हैं। पहला है समूहवाचक संज्ञा, जैसे हो गया है जो किसी समुदाय का, समूह का बोध कराता है, जैसे परिवार है, सेना है, सभा है, कक्षा है, ठीक है। द्रव्यवाचक में हो गया है, जैसे सोना है, चांदी है, लोहा, घी, दूध, पानी आदि। समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? कि जो शब्द किसी एक जाति के संपूर्ण समूह या समुदाय का बोध कराता है तो वह समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा शब्द कहलाता है। जिसको हम ये कह सकते हैं कि वह अपने एक <clears throat> पूरे वर्ग को दर्शाता है, जिसे हम कहते हैं समुदायवाचक या समूहवाचक। जैसे देखिए सेना, सभा, कक्षा, झुंड, लकड़ी का गट्ठा, गेहूँ का ढेर, ठीक है? तो इसके उदाहरण देख लीजिए। हमारी सेना सीमा पर शत्रुओं का हरदम डटकर सामना करती है तो क्या हो गया है? सेना, ठीक है? कक्षा दसवीं के छात्र बहुत मेहनती हैं तो कक्षा दस, ठीक है? गाँव के में पीपल के पेड़ के नीचे सभा का आयोजन किया गया तो सभा क्या है? बहुत सारी, एक समूह का बोध करवा रही है। तो इस प्रकार से सेना है, कक्षा है और समूह जो सभा है, वह समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा के उदाहरण है। क्यों? क्योंकि यह अपने संपूर्ण वर्ग का बोध करवा रहे हैं। फिर देखिए द्रव्यवाचक संज्ञा कि जो शब्द किसी पदार्थ, धातु या द्रव्य को बताते हैं, उनको दर्शाते हैं या उनका बोध कराते हैं, वह द्रव्यवाचक संज्ञा शब्द कहलाते हैं। जैसे तेल है, पानी है, दूध है, घी है, ठीक है, लोहा है, सोना है, तांबा है, चांदी है, तो इस प्रकार से यह द्रव्यवाचक संज्ञा। अब देखिए द्रव्यवाचक संज्ञा के उदाहरण। जैसे गाय का दूध अत्यंत पौष्टिक होता है, तो क्या हो गया है? दूध, ठीक है, क्योंकि यह द्रव्य है, तरल में।
लोहे से बने औज़ार बहुत मज़बूत होते हैं। तो लोहा लोहा क्या हो गया है? धातु हो गया है, ठीक है? तो इसमें किसी पदार्थ है, किसी धातु है या किसी द्रव्य को दर्शाते हैं तो वह क्या कहलाते हैं? द्रव्यवाचक। तो जैसे पानी ही जीवन है तो पानी। तो इस प्रकार से दूध, लोहा, पानी क्या हो गए हैं? द्रव्यवाचक संज्ञा के उदाहरण हो गए हैं। अब देखिए, हमने जो ऊपर हमारे जो हिंदी के हिसाब से जो संज्ञा है, तीन है उसके भेद, हम उसको इन उदाहरण के द्वारा अच्छी तरह से समझ सकते हैं। जैसे देखिए, सुरेश भाषण प्रतियोगिता में प्रथम आया था, इसलिए वह दौड़ता हुआ स्कूल से घर पहुँचा और इस बात को अपने माता पिता को बताते हुए वह बहुत खुश लग रहा था। यह बात सुनकर सुरेश के माता पिता बहुत आनंदित हुए और उन्होंने उसे गले लगा लिया। तो इस प्रकार से आप इस इन लाइनों में, इन पंक्तियों में देखिए कि सुरेश और माता पिता तो क्या हो गए हैं, व्यक्ति हो गए हैं, स्कूल और घर क्या हो गया है, स्थान हो गया है, और खुश और आनंदित क्या हो गए हैं, भाव हो गए हैं। तो इस प्रकार से जो अपने हिंदी के जो तीन संज्ञा के भेद हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, और उसके अलावा जो दो हमारे जो भेद हैं, ठीक है, समुदायवाचक, समूह या समूहवाचक, और अगला है अपना द्रव्यवाचक। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह संज्ञा का भाग एक अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब जल्दी ही इसके भाग दो, जिसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से जातिवाचक संज्ञा को, ठीक है, या सर्वनाम को हम भाववाचक संज्ञा में बदल सकते हैं। धन्यवाद।